नमस्कार, मैं विद्याशंकर तिवारी हूं इंडिया न्यूज के डिजिटल चैनल इन खबर के लिए। बिहार में जब से महागठबंधन के बीच सीटों का बंटवारा और उम्मीदवारों का ऐलान हुआ है, तब से महाभारत छिड़ा हुआ है। किस बात को लेकर के? क्योंकि कांग्रेस के नेताओं का मानना है कि टिकट बंटवारे में कांग्रेस को तेजस्वी यादव ने दरकिनार किया, कांग्रेस की नहीं सुनी गई। यदि कांग्रेस के वर्किंग प्रेसिडेंट कौकब कादरी की माने तो जो लास्ट दौर की बातचीत हुई है, जिसमें सीटों को बंटवारे को लेकर के और ख़ास तौर से दरभंगा पे सोल्यूशन निकालने की जो बात हुई थी, जहां से कीर्ति आज़ाद सिटिंग एमपी है, उसमें एकदम कांग्रेस की नहीं सुनी गई। खुद कादरी जो है आ, कहते हैं कि वो काराकाट से चुनाव लड़ना चाहते हैं, लेकिन काराकाट जो है वो चली गई है RLSP के कोटे में, जहाँ से कि उपेंद्र कुशवाहा चुनाव लड़ रहे हैं। वो ये तर्क भी देते हैं कि आखिरकार दो कुशवाहा के चुनाव लड़ने का क्या मतलब है, औरंगाबाद से जो है उपेंद्र प्रसाद लड़ रहे हैं चुनाव, जो कि हम के उम्मीदवार हैं। इसके अलावा जो आ, सबसे ज़्यादा कांग्रेस के लिए दिक्कत हुई है वो ये हुई है कि बेशक उसके खाते में नौ सीटें आई हैं चालीस में से, लेकिन वो आ, बिहार में कीर्ति आज़ाद के दरभंगा एडजस्ट न होने की वजह से एक भी ब्राह्मण को वो टिकट नहीं दे पाई है। अब उसके नौ सीटों का यदि एनालिसिस सुनेंगे तो उसमें दो राजपूत तो टिकट पा गए हैं, दो मुस्लिम भी पा गए हैं, दो दलित भी पा गए हैं, लेकिन ब्राह्मण एडजस्ट नहीं हुआ है। आ, आ, वैसे देख लीजिए कि उदय सिंह राजपूत जो हैं वो पूर्णिया से और नीलम देवी मुंगेर से चुनाव लड़ रही हैं। नीलम देवी वहाँ से अनंत कुमार सिंह हैं, उनकी मिसेज हैं, उनकी धर्मपत्नी है। नीलम मीरा कुमार को सासाराम से टिकट मिला है, जबकि अशोक राम को समस्तीपुर से। शत्रुघ्न शत्रुघ्न सिन्हा का पटना साहिब से टिकट तय माना जा रहा है। रंजीता रंजन सुपौल से चुनाव लड़ रही हैं। और इस तरह से देखेंगे तो सब कोई एडजस्ट हो गया है, कमोबेश, मतलब कायस्थ भी एडजस्ट हो गया, ठाकुर भी एडजस्ट हो गया, यादव भी एडजस्ट हो गया, लेकिन ब्राह्मण का टिकट एडजस्ट नहीं हो पाया। और अब जो है इनसे कहा जा रहा है कीर्ति आज़ाद जो कि बीजेपी छोड़ करके कांग्रेस में इसलिए गए थे कि उन्हें जो है दरभंगा से टिकट मिल जाएगा, बीजेपी टिकट नहीं देगी क्योंकि वो बागी हो गए थे शत्रुघ्न सिन्हा की तरह, तो उनका टिकट फंस गया है। कांग्रेस कह रही है उसके कोटे में वाल्मीकि नगर आई है कि आप वहां से लड़ लीजिए, और वो वहां पे चुनाव लड़ने के लिए तैयार नहीं है क्योंकि वो उनकी सीट नहीं है। अब जिन दो सीटों पे, मिथिलांचल की जिन दो सीटों पे वो अपने को कंफर्टेबल पा रहे हैं, वो दूसरे दलों को दे दी गई है। पश्चिमी चंपारण जो है जहाँ से वो इंटरेस्टेड हैं वो चला गया है, पश्चिमी चंपारण चला गया है RLSP यानी कि उपेंद्र कुशवाहा के खाते में, और मधुबनी जो है वो चला गया है वीआईपी सी वीआईपी जो पार्टी है उसके खाते में। अब इन दोनों दलों से कांग्रेस मिन्नत कर रही है कि आप जो है मधुबनी या तो वीआईपी जो है जो मुकेश सहनी की पार्टी है या उपेंद्र कुशवाहा हमसे जो है सीटों की अदला बदली कर लें, हमारा वाल्मीकि नगर ले लें और मधुबनी या चंपा वेस्ट चंपारण हमें दे दे, जिसके लिए दोनों पार्टियों में से कोई भी पार्टी तैयार नहीं है। तो कोकब कादरी जो वर्किंग प्रेसिडेंट कांग्रेस के हैं, उनका तो एक और आरोप है कि जो उन लोगों को सीटें दी गई है कांग्रेस को और जो सीटें कांग्रेस चाहती थी, बल्कि आरजेडी ने सीट बंटवारे में मनमानी की है और उस उनसे ज़्यादा यानी कांग्रेस से ज़्यादा जो है क्षेत्रीय दलों को तरजीह दिया है और इस बात का ध्यान रखा है सीटों के बंटवारे में कि कमज़ोर सीटें कांग्रेस को दी जाए ताकि उसकी सीटें कम से कम निकले। तो अब अंदाज़ा लगाइए कि जब चुनाव से पहले सीट बंटवारे को लेकर के इस तरह के आरोप प्रत्यारोप लग रहे हैं, जब चुनाव मैदान में फाइनली ये कूद जाएंगे तब एक दूसरे के वोट बैंक को ट्रांसफ़र कराने में कितनी दिक्कत होगी और एक दूसरे के उम्मीदवारों के लिए पूरा महागठबंधन कितना एकजुट होगा, ये सवालिया निशान लग रहा है। और बताते ये हैं कि सीट बंटवारे को लेकर के पहले तो सीटें कम मिली कांग्रेस के खाते में और उसके बाद जो सीटें मिली वो मनमाफिक नहीं मिली, इसको लेकर के केंद्रीय नेतृत्व भी नाराज़ है, यानी कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी और उनके साथ जो जुड़े हुए बड़े नेता हैं। लेकिन अब ये मौका नहीं है कि वो आरजेडी से दो दो हाथ कर सकें, क्योंकि अब चुनाव का ऐलान हो चुका है और पहले दौर का चुनाव 11 अप्रैल को है। तो इस तरह से किसी तरह से कांग्रेस ने बेशक एडजस्ट कर लिया है, लेकिन जो है महागठबंधन में दरार चुनाव से पहले ही पड़ गई है। तो अब देखते हैं आगे क्या होता है, जो भी अपडेट होगा हम आपको अपडेट कराते रहेंगे। देखते रहिए हमारा डिजिटल चैनल इन खबर, उसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट जरूर करें। Thank you.